नमशकार आप सभी को नवरात्र की बहुत बहुत पधाईयां मा तुर्गा की नफ शक्तियों का दूसरा स्वरूप देवी ब्रहमचारणी का है यहां ब्रहमचारणी अर्थात तब की चारणी तब का आचरन करने वाली ब्रह्मचाणी देडी का सुरूप पूर्ण जोतिर में एवं अत्यंत भव्य है इनके दाहिने हाथ में जब किमाला और बाय हाथ में कमंडल रहता है माब्रह्मचाणी की जन्म की कथा अपने पूर्व जन में जब ये हिमाले के घर में पुत्री रूप में उत्पन हुई तब नारत के उपदेश से इन्होंने भगवान शंकर जी की पती रूप में प्राप्त करने के लिए अतिंत कठिन तपस्या की इस दुशकर तपस्या के कारण इन्हें तब चारणी अर्थाद ब्रह्म चारणी नाम से अभिद किया गया एक हजार वर्स उन्होंने केवल फल मूल खा कर वितीत किये और सौ वर्षों तक केवल साख पर निर्वा किया कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखते हुए देवी ने खुले आकास की नीचे वर्षा और धूप के भयानक कष्ट सहे इस कठिन तपस्या के पश्चात तीन हजार वर्षों तक केवल जमीन पर तूट कर गिरे हुए बेल पत्रों को खा कर विश भगवान शिप की अरादना करती रही इसके बाद उन्होंने सुखी बेल पत्रों को भी खाना छोड़ दिया और कई हजार वर्षों तक वे निरजल और निराहार तपस्या करती रही पत्रों को भी खाना छोड़ देने के कारण उनका एक नाम अपढ़ना भी बढ़ गया कई हजार वर्षों की इस कटिन तपस्या के कारण ब्रह्मचार्णी देवी का चरीर एक्दम छीन हो उठा उनकी यह दशा देखकर उनकी माता मेना अत्यन्त दुखी हुई और उन्होंने उन्हें इस कटिन तपस्या से विरक्त करने के लिए आवाज दी उमा तब से देवी ब्रह्मचार्णी का एक नया नाम उमा भी पड़ गया उनकी इस तपस्या से तीनों लोग में हाहाकार मच गया देखता, रिशी, सिद्गुड, मुनी, सभी देवी ब्रह्मचार्णी की इस तपस्या को अद्भुत पूर्व, पूर्णिकरत बताते हुए उनकी सराहना करने लगे अंत में पितामा ब्रह्मा जी ने आकाशवानी के द्वारा उन्हें संबोधित करते हुए प्रसन स्वर में कहा हे देवी, आज तक किसी ने ऐसी कटोर तपस्या नहीं की, जैसी तुम नहीं की है तुम्हारे इस अहलोकक करत की चारो ओर साहराना हो रही है तुम्हारी मनोकामना परिपूर्ण होगी भगवान, चंद्रमॉली शिव जी, तुम्हें पती रूप में प्राप्त अवस्य होंगे तब तुम तपस्या से विरत होकर घर लोट जाओ शीगरी ही तुम्हारे पिता, तुम्हें बुलाने आ रहे है माब्रहम शानी की पूजा विधी देवी की पूजा करते समय सबसे पहले हातों में एक फूल लेकर प्रातना करें इसके पश्यात देवी को पंचब्रत हिस्नान कराएं और फिर भाती-भाती के फूल, अक्षत, कुम-कुम, सिंदूर, अर्पित करें देवी को लाल फूल काफी पसंद है गीवा कपूर मिलाकर देवी की आरती करें अंत में छपां प्रातना करें और देवी ब्रह्मचार्णी की पूजा का लाप माब्रम चार्णी देवी के क्रपा से उसे सर्वत्र शिद्धी और विजय की प्राप्ती होती है